पुझे विराट गुरुदेव को भाव वंदन जै हो हर व्यक्ति निरंतर साधना रत है अपने लक्ष को प्राप्त करने के लिए हर व्यक्ति के जीवन का कोई न कोई लक्ष है गोल है और उस गोल को उस लक्ष को उस मन्जिल को प्राप्त करने के लिए वो निरंतर एक भाव के साथ, पूरी साधना के साथ उसमें रत रहता है आत्मग्यानी वुझे विराध गुरुदेव ऐसे साधकों के लिए तीन गुण बताते हैं आस्था, अडिक्ता और क्षमा अब ये साधक आध्यात्मिक पत के पतिक भी हो सकते हैं या अकाद्मिक शेत्र के विध्यारती और हो सकता है वो व्यवसाईक शेत्र में एक व्यवसाई हो चाहे किसी भी क्षेत्र में वो साधना कर रहे हो लेकिन ये जो तीन गुण है वो उसे अपने लक्षे तक पहुचाने में अपनी साधना को एक मुकाम तक पहुचाने में सहयोगी हो सकते हैं आस्था, अडिग्दा और क्षमा आस्था यानी स्वयम में अवस्थिती अपने आप में अवस्थिती अपने आप में stability पुझे गुरुदेव कहते हैं कि जब तक एक व्यक्ति का चित स्वयम के अतिरिक्त किसी अन्य चेतना में केंद्रित रहेगा, कहीं भी अन्य पर फोकस्ट रहेगा, तब तक उसका चित डामा डोल रहेगा, वो स्वयम को प्राप्त नहीं कर सकेगा और हां आस्था का अर्थ कोई belief system या हमारी कोई धारणा या मानेता से नहीं है, मात्र स्वयम में अवस्थिती, पूरी की पूरी चेतना स्वयम में केंद्रित हो, अपने आप में और वो भी किसी प्रताड़ना से या किसी धारणा से या कहें कोई जोर जबर्दस्ती से नहीं ह हो सकता, एक कथा आती है, तिबट में एक महांदार्शनिक साधक मिले रप्पा हुआ, कहते हैं जब वो तिबट में अपने गुरू के आश्रम में था, अत्यंत विनम्रता से, पवित्र भाव से, मात्र अपने गुरू की निश्राय में भक्ती करता, उनकी निश्राय में ध ध्यान साधना करता है, उसकी अपने गुरू के परती अनन्य भक्ती थी, जाहर सी बात है, जब कोई एक शिश्य इतना अधिक परतिवद्ध हो, इतना अधिक गुरू के परती समर्पित हो, तो गुरू का उत्रादिकारी वही होगा, ऐसी एक धार्ना सबी शिश्यों में ब जो बाकी के शिश्य थे, वो उस मिले रप्पा से बड़ी इर्श्या रखते थे. तो एक दिन ऐसे ही उसको बात करते करते, पहाड की एक उची चोटी पढ़ ले गए, लगभग 300 फिट उची वो पहाडी थी, वहां उस चोटी पढ़ ले जाकर उस मिले रप्पा से कहते हैं, तुम्हें तो अपने गुरु के प्रती बड़ी आस्था है, है ना, अपने भीतर गुरु की जो भक्ती है उस पर बड़ी आस्था है, अपने समर्पन पर बड़ी आस्था है, तो ऐसा करो, तुम गुरु का नाम लेकर इस पहाडी से कूद जाओ, तुम्हें क्या होगा, इतन उन्हें लग रहा था परानी हड्यावी मिलेगी या नहीं लेकिन जब वो उस पहाड़ी की तलेटी में पहुँचे तो देखा मिले रप्प तो पदमासन लगाये हुए ध्यान मंगन मैठा है उन्हें देखकर धन्यवाद दिया कि तुम सही कहते हो गुरू के प्रती आस्था क्या कुछ नहीं करवा देती धन्यवाद शिश्यों को बड़ा अश्चर्य हुआ उन्हें लगा शायद कोई संयोग हो सकता है मिले रप्प की किस्मत अच्छी थी एक दिन फिर उन्हों ने उसे मारने का प्रोग्राम बनाया प्लान बनाया एक जगा कहीं आग लग गई थी लग ही जाती है अकसर तो उस आग में एक महिला और एक बच्चा अंदर फसे हुए थे बाकी के लोग तो आ चुके थे वो महिला और छोटा सा बच्चा अंदर फसे हुए थे शिश्यों ने फिर मिले रप्प को उकसाते हुए कहा अरे तुम्हें तो गुरू पर बढ़िया आस्ता है तुम्हें तो स्वयम पर बढ़िया आस्ता है तो ऐसा करो ना अंदर जाओ आग तुमारा क्या बिगाड सकती है मिले रप्प तुरंद भीतर गया और महिला और बच्चों को बचाने की उद्देश्य से इधर शिश्यों सोच रहे थे काम तमाम मिले रप्प का अ यह बातें उसके गुरू तक भी पहुंची थी तो एक दिन इसी तरह से फिर वो नदी के किनारे बैठे थे और उन्हें नदी के किनारे पहुँचने के लिए नाव का इंतजार था उनके गुरू स्वयम नाव का इंतजार कर रह थे शिश्यों ने फिर उकसाते हूए मिले तुरंत नदी पर पहुँचा और नदी पर चलते हुए उस पार पहुँच गया। सत्गुरु तो ये देखकर हैरान रह गया। ऐसा कैसे संभव हुआ। खेर वो गुरु भी नाव आने पर उस पार पहुँचे और मिलेरपा से कहा ये क्या किया। तो मिलेरपा ने कहा गुरु देव मैं तो बस आपका नाम लेकर और चल पड़ा। गुरु को लगा ये बेवकूफ, ये भोला भाला मिलेरपा जिसे कुछ भी नहीं आता जब ये नदी पर चल कर पहुँच सकता है और कहता है मैं आपका नाम लेकर पहुँचा हूँ तो फिर मैं भी चल सकता हूँ इससे पहले गुरू ने ऐसा कोई प्रयोग नहीं किया था खेर गुरू जैसे ही नदी पर चलने को आतुर हुआ नदी में डूब गया लोग कहते हैं इसके बाद उस गुरू को कहीं नहीं देखा गया जरा हम देखें वो गुरू तत्व बाहर किसी व्यक्ति के रूप में नहीं मिलरपा के भीतर विद्यमान था उस गुरू में वो क्षमता थी या नहीं ये मिलरपा ने कभी भी उस साधक ने कभी भी चेक करने की या परिक्षा करने की टेस्ट करने की कोशिश नहीं की थी वो आस्था उसके भीतर विध्यमान थी उसकी चेतना स्वयम में केंद्रित थी और यही आस्था इन सारे कारियों में उसे सफल करती चले गई वहीं उसके गुरू को स्वयम मिले रप्पा पर भी डाउट था और मिले रप्पा पर ही क्यों स्वयम खुद पर डाउट था और स्वयम को टेस्ट करने के उद्देश्य से उस नदी पर चलना शुरू हुआ और फेल हो गया ऐसा हम भी अकसर करते हैं हमें कई बार अपने लक्षे के प्रती आस्था नहीं रहती हम अपने लक्षे से चूक जाते हैं हम किसी और के भरोसे पर भरोसा करते हैं वो लक्षे हम क्यों निर्धारित कर रहे हैं उस लक्षे पर हमें आस्था नहीं है हमारी अवस्थिती होती है आस पास चलते हुए ट्रेंड पर, लोगों के कहने पर, लोगों के बिलीव सिस्टम पर और हमें लगता है इस तरह से हम अपने गोल को पा लेंगे. जब लक्षय स्वयम हमारी दृष्टी में नहीं तो हमारी अवस्थिती उस लक्षय पर कैसे हो सकती है इसलिए ध्यान रहे अगली बार आप कुछ भी करें किसी भी लक्षय की और चल पड़ें उससे पहले स्वयम को चेक कीजिए क्या जिस लक्षय को आप प्राप्त करना चाहर रहे हैं उस लक्षय पर स्वयम हमारी आस्था है प्रशन जरूर पूछे खुद से और अगर हमारी अपनी आस्था है तो निमित आपको मिलते चले जाएंगे राहें अपने आप खुलती चली जाएगी, सहयोगी स्वयमेव मिलते चले जाएगे बस एक ही चीज ध्यान में रहे, स्वयम में अवस्थिती रहे अपने लक्षय पर अवस्थिती रहे हमारी चेतना कहीं किसी और पर केंदरित ना हूँ, मात्र स्वयम पर केंदरित रहे दूसरा गुण अडिक्ता, अक्सर हम डगमगा जाते हैं राह चलते हुए कभी किसी ने कुछ कह दिया, कभी हमें हमारे अनुकूल परिणाम नहीं मिले तो हम डगमगा जाते हैं, और ये डगमगाना ही, कई बार हमारे साधना का सबसे बड़ा hurdle बन जाता है, सबसे बड़ा obstacle बन जाता है, हम धीरज खो देते हैं, कई बार एक राह चलते चलते हमें आरे भीतर एक बेचेनी एक व्याकुलता उड़ती है अरे इतने साल हो गए इस राह पर चलते हुए अभी तक मुझे अपनी मंजिल नहीं मिली और हम तुरंत से अपना ट्राक चेंज कर लेते हैं जहां मंजिल शायद कुछ ही कदम दूर थी लेकिन हमारी ये डगमगाहट हमें अपने भीतर से चित कर देती है हमें अपने आप से दूर कर देती है अकसर हम दूसरों को देखकर डगमगा जाते हैं हमें लगता है वो सामने वो व्यक्ती तो मातर पांच साल में अपने लक्षय को प्राप्त कर गया मुझे 20 साल हो गए, अभी तक मुझे मिला नहीं बात समय की नहीं है बात है हमारे भीतर उस द्रड आस्था की और हम अपनी मन्जिल तक पहुँचने के लिए कितने प्रतिबद्ध हैं हम कितने द्रड हैं जैसे ही हम अपनी उस आस्था से डिगे हम मन्जिल से चूक गए एक छोटा सा प्रसंग है आप घटना समझ लें, प्रसंग समझ लें या कहने के लिए कहा गया एक प्रतीक चिन समझ लें एक मकड़ी अपना जाला बना रही थी मकड़ी है तो जाला तो बनाएगी क्योंकि जाला बनाएगी तभी तो उसका भोजन उस जाले में आकर भसेगा और उसका पेट भर पाएगा पेट भरेगा तभी तो वो जीवित रह पाएगी तो वो मकडी एक जाला बुन रही थी जाला बुन रही थी एक दरवाजे के आसपास ऐसे ही किसी जगा पर बिल्कुल कोने में एक बिल्ली वहा वे तुम्हें कोई भोजन नहीं मिलने वाला है। तुम्हें कोई भोजन नहीं मिलने वाला है, कोई दूसरी जगा जाकर जाला बुनो, मकडी ने तुरंत बिल्ली की बात पर रियाक्ट किया, उस अद बुने जाले को छोड़ा, और एक खिड़की की तरफ चली गई, और खिड़की में जाकर जाला बुनने लगी, जैसे ही वो वहाँ जाला बुन रही थी, एक चड़ियां वहाँ पर आई, और वो बोली, कितनी पागल हो तुम, ये भी कोई जगा है जाला बुनने की, अरे यहाँ पर तो सूरिय की रोशनी सामने से आती है, और तुमारा ये जाला एक दिन में ही खतम हो जाएगा, कहीं नहीं तुम्ह जाला गया, बात फिर मकडी को जज गई, उसने वहाँ जाला बनाना छोड़ा, और तीसरी जगा ढूंडी, एक अलमारी बड़ी थी, उस अलमारी के पीछे उसने जाला बुनना शुरू किया, जैसे ही बुनना शुरू किया, एक कौकरुच वहाँ से गुजरा, और कहने जब तक तुम बनोगी, तब तक ही अलमारी यहां से चली जाएगी, और तुमारी महनत सारी बेकार हो जाएगी, मकडी फिर वहाँ से हटी, और उपर पंखे के पास एक जगा पर जाला बुनने लगी, दीवार पर चलती हुई, चीटी उसे देख रही थी, लेकिन वो मकडी जाला नहीं बुन पा रही थी, क्योंकि बार बार जगा बदलने से वो ठक चुकी थी, कुछ खापी नहीं पाई थी, इसलिए एनरजी लॉस हो गया, उसने चीटी से मदद मांगी, तो चीटी ने कहा, क्यों मदद करूं मैं तुम्हारी, अरे तुमने तीन जगा जाला बु जाला बुनने से रोका, क्या उन्होंने स्वयम कभी जाला बुना था? तुम्हारे पास जाला बुनने का अनुभाव था, आधार था और तुम्हारी योग्यता थी, लेकिन फिर भी तुम लोगों के प्रभाव में आ गई, उन लोगों के प्रभाव में जिनोंने कभी जाल स्वयम बुना ही नहीं था और अपने लक्ष से भटक गई जो लोग दूसरों की बाते सुनते हैं स्वयम अपने आप पर भरोसा नहीं करते उन्हें किसी की भी मदद क्या सयोग दे सकती है यह कहकर चीटी अपने रास्ते पर चल पड़ी और वो मकड़ी उदास सी बेमन सी उने में पड़ी खुद के पूरे दिन भर के क्रिया कलाप को देख रही थी कि बार बार वो लोगों के प्रभाव में आकर अपने लक्ष से भटक रही थी जबकि अनुभव योग्यता दोनों उसके पास थी और ऐसा हम सभी अकसर करते हैं अकसर हम लोगों के कहने से अपना उसकी तयारी कितनी है लेकिन आसपास के लोग कहेंगे अरे एक ग्रुप क्यों देता है दौनों ग्रुप देने चाहिए अरे कुछ भी कर तू इस बार ब्रेक मत दे तू अगला जरूर देना और लोगों के प्रभाव में आकर लोग अपना निर्णाय बदलते रहते हैं अ लक्षय सिद्ध होने के लिए सबसे बड़ी आवशकता है कि हम धैरियक के साथ बिलकुल किसी भी तरह ना नजर इधर ना इधर हम डिगें ना उधर हम डिगें हम मात्र एक रास्ते पर आगे बढ़ते चले जाएं किसी भी तरह से अपने लक्षय से चुतना हो डगमगाए नहीं चाहे जैसी प्रतिकूल परिस्थिती आजाए चाहे जितना समय लग जाए लेकिन अगर हम प्रतिबद्ध है तो अपना लक्षय अवश्य प्राप्त करेंगे तीसरा गुण जो पुझे विराट गुरुदेव बताते हैं वो है क्षमा क्षमा यानी सहनशीलता हमारे आसपास कई ऐसे घटना करम होते रहते हैं जो शायद हमारे प्लानिंग में भी नहीं थे हमने कभी सोचा भी नहीं था लेकिन हम अकसर सहनशील नहीं होते हम उन्हें स्वीकार नहीं करते और छोटी मोटी चीजों से ही घबरा कर अपने लक्षय को छोड़ देते हैं क्षमा है अपने भीतर के आवेशों को अपने भीतर के आवेगों को भी सहन करना ग्षमा है अपने आसपास के वातावरण में घटत हो रहे हर परिवर्तन को हर आपात कालेईन परिवर्तन को, हर प्राकृत परिवर्तन को और कई बार लोगों के द्वारा बदलती हुई परिस्थितियों को उनके स्वभाव को भी सहन करना ये तीन गुण हमें अपने लक्ष को सिद्ध करने के लिए लक्ष के प्रती समर्पन के लिए अति आवशक है और ये तीन गुण मात्र एक आध्यात्मिक राह में ही नहीं जीवन के हर क्षेत्र में फिर वो चाहे परिवार में रहना ही क्यों ना हो कोई जौब करने वाला व् अगर उसके पास आस्था, अडिक्ता और क्षमा है तो निश्चत रूप से वो साधक अपनी लक्ष सिद्धी में सफल होगा ही। आप स्वयम अनुभव करें और अपने लक्ष को सिद्ध हूँ। यही सद्भावना ओम शांती। धन से ब이야 करें में सके भल निष्चत रहने को